दोस्तो आज मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ किड़नी की समस्याओं के लिए एक बहुत ही पुरीमियम ब्रांड सीरप नीरी के एफटी के बारे में आम तोर पर नीरी सीरप के बारे में सब लोग जानते हैं लेकिन यह नीरी के एफटी सीरप आपको फायदा करता है किड़नी फेलियोर की कंडिशन में, क्रोनिक किड़नी डिसीज में, नेफराइटिस की कंडिशन में, गुर्दे से जुड़ हुए दूसरे रोगों में तो वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करेंगे किस तरह की है मैटिसन है, क्या प्रमुख जड़ी बूटियो का यूज इसको बनाने के लिए किया गया है, क्या इसकी सही सेवन मात्रा और सेवन विधी रहती है, कुछ साफधानियों के बारे में, तो अपनी वीडियो के मे इंटर्ड्यूस कराता हूँ, इस नीरी के एफटी सीरप के साथ में, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास में रखी है एक बोटल जिसके अंदर है, कुल मिला करके 200 ml दवाई, नीरी के एफटी सीरप, एमिल कमपनी का बनाया गया, यह सीरप रहता है, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, हम इस सीरप से मिलने वाले फायदों के बारे में, तो इसके फायदे समझने के लिए जरूरी होता है, कि हम ध्यान दें इसके कमपोजिशन के उपर, इसका कमपोजिशन बहुत ही जादा एन्रिच्ड है, और इसके फॉर्मॉलेशन की जानकारी को देखने से हमें मालूम होता है कि इसके अंदर जो की इंगरेडियन्ट है, हर दस एमल दवाई के अंदर में मिलाया गया है, पुनर नवा एक ग्राम, उसके लावा पंच तिरन मूल इसके अंदर मिलाये गए है, एक ग्राम, कासनी, छैसों एमजी और गुरूची इसके अंदर गया है, उन सब के अलावा इसमें कमल ककडी, पलाश, गोकशूर और अपका हरिदरा, शीगरू, इस तरीके से करके लगभग 35-40 तरह की जड़ी बूटियों मिलाए गई है, और सभी ही जड़ी बूटियों की जो क्वांटिटी है, वो काफी जादा रखी गई है, आम तोर पर देखा जाता है, जितने भी सीरप होते हैं, उसमें प्रतियक तत्व की जो क्वांटिटी है 15-20 एमजी रहती है, लेकिन इस नीरी के एफटी में जितने भी इंग्रेडियन्ट्स मिलाए गए हैं, वो 300-400-500 एमजी तक और एक ग्राम तक की मातरा में भी इसके अंदर की UTI हो जाना, हाइडरोनेफरोसिस हो जाना, गुर्दों में थोड़ा सा इनफेक्शन हो जाना, पत्थरी बन जाना, तो ऐसी कंडिशन्स में तो नीरी सीरप काम करता है, लेकिन जब कंडिशन उससे आगे खराब हो जाती है, आपको नेफराइटिस होने लगती है, किडिन stress में आने लगती है kidney के उपर swelling आने लगती है patient दीरे-दीरे kidney failure की तरफ जाने लगता है तो ऐसी condition में नीरी KFT syrup का saveन करना एक बहुत अच्छा option रहता है आपके regular treatment के साथ में यदि आप इस नीरी KFT syrup का saveन करते हैं तो आपकी जो बाकी medicines का result है वो भी बढ़ जाता है और यह अपने प्रभाव भेद से आईरवेद की सक्ति से गुर्दों को एक नया जीवन देने का कार्य करता है kidney के अंदर यदि कार्य शमता में कमी आ रही है तो इसका regular saveन करने से kidneys दीरे-दीरे अपनी natural working power गेन करने लगती है नेफरोंस के ओपर जो swelling आ जाती है नेफरोंस आपके वापिस से repair होने लगते है और kidneys आपकी दुबारा से काफी हद तक टीट हो जाती है better हो जाती है, healthy हो जाती है बात करते हैं friends इस syrup की 7 विधी और 7 मातरा के बारे में तो इसकी जो normal एक dozing है उसको ये mention करते है adult इंसान के लिए लगबग 3 चमच की मातरा में लेना होता है एक समय में अरथा 15 ml दबाई इसकी एक समय में ली जानी चाहिए और एक दिन में अधिक्तम 3 बार तक इसको सेवन करना चाहिए गुनगुने गर्म पानी के साथ में जिन बच्चों की आयू 3 साल से लेकर 14 साल तक है उनको अपनी आयू के हिसाब से 2 ml से लेकर के और 10 ml अधिक्तम की मातरा में यह एक समय में दिया जाना चाहिए और उनको दिन भर में 2 मातरा इसकी दी जानी चाहिए उसके बाद में बात करते हैं इस सीरप के सेवन काल में कुछ साथधानियों के बारे में तो मुख्य साथधानी आपको यह रखनी होती है कि चुकि किडिनी एक बहुत ही सेंसिटिव और्गन रहती है और जब आपको किडिनी की इतनी परमुक डिसीज है कि आपका जो फिजिशन है वो आपको नीरी के एफटी सेवन करने की सला दे रहा है तो आपको थोड़ा सा जागरूप होना पड़ता है ऐसा कोई भी आहार विहार जो गुर्दों के लिए एहित कर हो हाई प्रोटीन वाली डाइट आपको नहीं लेनी है बहुत ही ज़्यादा ओईली, स्पाइसी, जंक फूड, केमिकल मिला हुआ भोजन, फास्ट फूड, तला हुआ भोजन, मिर्च मसालेदार आपको सेवन नहीं करना चाहिए दिन भर में पर्याप्त मातर में आपको पानी पीना चाहिए और पानी यदि आप पका कर पीते हैं, पका कर रखी लीजिए, उसको ठंडा कर लीजिए, सूती कपड़े की दो या तीन तहसे आप उसको चान लीजिए तब आप उसको सेवन करें, तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको यह देता है, भले ही आरो का पानी हो, भले ही प्यूरी फायर का पानी हो, लेकिन यदि आप उसको उबाल कर पीते हैं, तो गुर्दे के रोग्यों के लिए एक बहुत ही अच्छा और सुरक्षित उप्श यह रहता है, सबसे लास्ट में फ्रेंड सम बात करते हैं इस मेडिसन की प्राइजिंग के बारे में, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि 200 ml की पैकिंग में यह है नीरी के एफटी सीरप आपको अवेलेबल होता है, 200 ml दवाई की जो कीमत है वो 520 रुपे पैकिट के ओपर म आपके आसपास किसी भी प्रमुख मेडिकल इस्टोर अत्वा आयरवेदिक दवाईयों की दुकान से यह नीरी के एफटी सीरप आपको बहुत आसानी के साथ में मिल जाता है, ओनलाइन भी आप इसको पर्चेस कर सकते हैं, ओनलाइन पर्चेस करने का लिंक मैं आपको करना चाहूंगा कि हमारा ही है चैनल प्रकाशित आयरवेद मेरट इसको आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में लगा घंटी का बटन दबा करके नोटिफिकेशन ओल पर आपको किलिक करना है, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास में लगातार पहुंचते रह सकें, मैं बहुत जल्दी ही एक और नई वीडियो में किसी नई मेडिसन की जानकारी के साथ में आपसे मुलाकात करूँगा, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार.